जब मन हो कुछ चटपटा खाने का और घर में ना हो कोई सब्जी तो झटपट बनाइए इस नाश्ते को, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए फिर देर किस बात की, बनाना शुरू करते हैं। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें ज़रूरत होगी प्याज की। यहाँ पर मैंने तीन प्याज लिए हैं। प्याज को हम ऐसे बीच से काट देंगे और इसका ये वाला सिरा हम निकाल देंगे। इसके बाद छिलके को हटा देंगे। ये देखिए, इस तरह से हमें प्याज को छील लेना है। तो यहाँ पर प्याज को छीलने के बाद हम इसे एकदम पतली पतली स्लाइस में कट कर लेंगे, यानी कि हमें प्याज को लच्छेदार कट करना है, लेकिन ध्यान रखें लच्छे एकदम पतले होने चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। ये देखिए, इस तरह से पतले पतले लच्छे आपको काटना है। तो पूरी प्याज को हम ऐसे काट लेंगे। आप चाहें तो चॉपिंग बोर्ड में रख के काट सकते हैं या फिर हाथ से भी इस तरह से कट कर सकते हैं या फिर पीलर की सहायता से भी आप इसके लच्छे निकाल सकते हैं। यहाँ पर मैंने इसके लच्छे इस तरह से निकाल लिए हैं और इसके बाद हम इन लच्छों को अलग-अलग खोल देंगे। तो हाथों से थोड़ा सा मसलेंगे तो अपने आप ही खुल जाएंगे। अब एक बड़े बाउल में हम डालेंगे लगभग दो कटोरी गेहूं का आटा, आधा चम्मच नमक, थोड़ी सी डाल देंगे कसूरी मेथी। मेथी का फ्लेवर पराठों में बहुत अच्छा लगता है। साथ ही साथ एक बड़ा चम्मच देसी घी डाल देंगे। देसी की घी की जगह आप चाहें तो तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके हम इसका सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो यहाँ पर हम पराठे के लिए जो डो तैयार करेंगे वो ज़्यादा टाइट नहीं रखेंगे, नरम आटा गूँथ कर तैयार करना है आपको, नहीं तो जो स्टफिंग है वो फिर बाहर निकलने लगती है। तो ये देखिए, हमने इस तरह से बढ़िया से आटा गूँथ के तैयार कर लिया है, इसे साइड में रख दिया है। अब हम तैयार करेंगे स्टफिंग। तो यहाँ पर जो प्याज है उसे हम एक बाउल में डालेंगे। इसमें डालेंगे दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया, एक पिंच हींग डाल देंगे, थोड़ी सी अजवाइन डाल दी है हमने चुटकी भर के जितनी, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर डाल देंगे, चुटकी भर हम हल्दी पाउडर डालेंगे और एक चम्मच डाल देंगे चाट मसाला पाउडर। यहाँ पर है ये पुदीने की पत्तियों को मैंने ऐसे सुखा के रखा है, तो उसका भी हम इस तरह से पाउडर बना के डाल देंगे, यानी कि हल्का सा क्रश कर देंगे। पुदीने का फ्लेवर पराठों में बहुत अच्छा लगता है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिला देंगे। आपने नोटिस किया होगा कि अभी हमने इसमें नमक नहीं डाला है, अभी हम इसमें नमक नहीं डालेंगे, बाद में डालेंगे। अब आटे को एक बार फिर से अच्छे से मसल कर चिकना कर लेंगे और इसकी लोई तोड़ लेंगे। यहाँ पर मैंने एक बड़ी सी लोई कट कर ली है। पराठे आप अपनी पसंद के हिसाब से छोटे बड़े बना सकते हैं। तो लोई को हम पहले इस तरह से फ्लैट करेंगे। अब इस टाइम पे हम इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच नमक, क्योंकि चाट मसाला में भी नमक रहता है तो नमक ध्यान से डालिएगा। बस अच्छे से मिक्स कर देंगे इसे।
और थोड़ा सा सूखा आटा डस्ट करेंगे। इसके बाद हम इसे रोटी की तरीके बेल लेंगे। तो ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, थोड़ा सा मोटा ही रखेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हमने इसे बेल लिया है। थिकनेस आप देख पा रहे होंगे इसकी। इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी लगा देंगे ऐसे पूरे रोटी के ऊपर और इसके बाद हम इसमें स्टफिंग डालेंगे। स्टफिंग आप जितनी पसंद करते हो उस हिसाब से डाल सकते हैं, बट थोड़े से ज़्यादा स्टफिंग वाले पराठे मुझे ज़्यादा पसंद हैं। तो मैं यहाँ पर लगभग दो से तीन चम्मच स्टफिंग इसमें डाल दूँगी और पूरे इसमें अच्छे से फैला दूँगी और हाथ से हल्का सा दबा दूँगी। ये देखिए इस तरह से आपको दबा देना है। फिर आपको एक साइड से इसे रोल करना है ऐसे, क्योंकि हम यहाँ पर इसका बनाएंगे लच्छा पराठा। रोल करने के बाद इसे किनारे से चिपका दीजिए। फिर इस तरह से आपको इसे चिपकाना है और ये वाला जो सिरा है इसको हम ऊपर की तरफ ऐसे रखेंगे और इसे थोड़ा सा दबा देंगे। ये देखिए कुछ इस तरह से ये हमारा तैयार होगा। अब इसे बेलना कैसे है वो बहुत ही ट्रिक का काम है, क्योंकि ये बहुत जल्दी स्टफिंग बाहर निकलने लगती है। तो पहले आप हाथ से हल्का सा ऐसे बड़ा कर लीजिए, चाहे तो आप इसे हाथ से भी बड़ा कर सकते हैं, बट मैं क्या करूँगी कि पहले इसे थोड़ा सा हाथ से बड़ा कर लूँगी। इसके बाद हम इसे बेलन से हल्के हाथों से बेल लेंगे। ध्यान रखिए ये जो प्याज के पराठे बनते हैं इसमें हमने घी डाला है तो ये बहुत ही खस्ता बनते हैं, तो आपको ज़्यादा पतला नहीं बेलना है, पराठे को मोटा ही रखना है, जिससे आपकी जो स्टफिंग है वो भी बाहर नहीं निकलेगी। तवे पे हमने थोड़ा सा घी लगा दिया है, इसमें हम पराठा डाल देंगे और एक साइड से हल्का सा सिकने देंगे। एक साइड से जब सिक जाएगा इसे पलट देंगे और इसमें हम घी लगा देंगे। आप घी की जगह तेल भी लगा सकते हैं, बट ये जो पराठा है वो घी से बनता है तो इसका टेस्ट डबल हो जाता है। ये देखिए अब इसे हम दबा दबा के सेकेंगे ताकि हमारे पराठे में बढ़िया से ब्राउन स्पॉट आए। हमने इसे टर्न कर दिया है और दूसरी साइड में भी हम अच्छे से घी लगा देंगे। चाहे तो किनारे में भी थोड़ा सा घी डाल सकते हैं, जिससे कि ये साइड से भी बढ़िया से सिकेंगे। अब इसे आपको कलछी से हल्का सा दबा दबा के सेकना है, जिससे कि इसमें बहुत अच्छे ब्राउन स्पॉट आएंगे। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा एकदम कुरकुरा सा खस्ता पराठा एक साइड से सेक के तैयार है। सेम इसी तरह से हम दूसरी तरफ भी सेक लेंगे, यानी कि हल्का सा दबा दबा के। देखने में कितना यम्मी लग रहा है ना, खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। जब कभी कुछ सब्जी रोटी बनाने का ना मन हो तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। प्याज का हल्का सा क्रंच रहता है और ये पराठा खाने में बहुत टेस्टी लगता है। या फिर आप जैसे आलू के पराठे स्टफ़ करके बनाते हैं, इस तरह से ये लोई जैसी बना लीजिए। इसमें दो से तीन चम्मच स्टफिंग डाल दीजिए और थोड़ा सा इसमें सूखा आटा डाल देंगे और स्टफिंग को अंदर की तरफ करते हुए हम इस पराठे को इस तरह से लोई को सील कर देंगे। ऊपर का जो एक्स्ट्रा डो है उसे हटा देंगे।
तो जो प्रोसेस आपको इजी लगे उस तरह से आप बना सकते हैं। इसे हम पहले हाथ से थोड़ा सा बड़ा कर लेंगे, इसके बाद हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और फिर हम इसे हल्के हाथों से बेल लेंगे। ध्यान रखें इसको पतला नहीं बेलना होता है, इसे थोड़ा सा मोटा ही रखना होता है क्योंकि हमने यहाँ पर कच्ची प्याज का इस्तेमाल किया है। तो ये देखिए ये भी हमारा पराठा बनके तैयार है। आप चाहें तो इस तरह से बनाइए या फिर उस तरह से लच्छा पराठा भी बना सकते हैं। पलट देंगे, घी ला पलट देंगे इसे और घी लगा देंगे इसमें, थोड़ा सा अच्छी क्वांटिटी में लगाइएगा। पराठा एकदम बढ़िया से खस्ता करारा बनेगा तो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। भाई मुझे तो ये गर्मा गर्म पराठे चाय के साथ स्पेशली बहुत ज़्यादा पसंद है। आप इसे अपनी पसंद की किसी भी चटनी या सॉस के साथ, दही के साथ खा सकते हैं। ये देखिए हमारा ये पराठा बनके तैयार है। इसे मैंने आज सर्व किया है कच्चे आम की हरी चटनी के साथ, जिसके साथ भी ये बहुत ही यम्मी लगेगा। पुदीने का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इस चटनी में। तो ये लीजिए मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा एकदम खस्ता करारा पराठा बना हुआ है। भाई एक बार तो इस रेसिपी को ट्राई करना बनता ही है, तो रेसिपी को ट्राई ज़रूर कीजिएगा और रेसिपी कैसी लगी हमें फीडबैक में ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।